सर, आपका ये जो कॉन्फिडेंस है और जिस तरीके से आप बता रहे हैं, मुझे लगता है कि PILES के अगर पेशेंट्स हैं कोई और ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो आधे तो ये सुनकर ही ठीक हो गए होंगे कि आप PILES से स्थायी रूप से निजात पा सकते हैं, क्योंकि जनरली डॉक्टर से अगर किसी बीमारी के बारे में ये सवाल करें तो उनका कहना होता है हम पूरी कोशिश करेंगे, और उस कोशिश के लिए आ, मतलब एक कॉन्फिडेंस पेशेंट का भी होता है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
पर आप जो कह रहे हैं कि पूरी तरह AYURVEDA से ठीक हो सकता है PILES, ये सुनकर ही आधे से ज़्यादा पेशेंट तो रिकवरी की उम्मीद लगाकर बिल्कुल आएंगे आपके यहाँ।
बिल्कुल।
और आप हमेशा शिविर भी ऑर्गेनाइज करते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे और एक बात जानना चाहती हूँ कि शुरुआत में हमने कहा PILES जो है वो उसका प्रमाण बढ़ा है हम लोगों की LIFESTYLE की वजह से, जो चेंजेस हमने LIFESTYLE में लाई हैं। तो अब ये जानना चाहती हूँ कि PILES के जो पेशेंट हैं उन्हें अपने LIFESTYLE में आयुर्वेदिक उपचार लेते वक्त कौन से बदलाव जीवन शैली में करने चाहिए, कौन से बदलाव आवश्यक हैं?
आ, एक तो पेशेंट्स के मन में ये रहता है कि अगर आयुर्वेद दवाई ले तो बहुत सारा परहेज़ करना पड़ता है।
जी।
तो परहेज़ तो है, आपको अगर अपनी बीमारी को जड़ से ठीक करना है या आपकी बीमारी को बार बार डॉक्टर के पास लेके जाना है, ये आपके ऊपर निर्भर है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अगर हमारी बीमारी को, क्योंकि आ, हमारा हेल्थ ही वेल्थ है, अगर हम हमारे LIFESTYLE को नहीं सुधारेंगे तो हमारे जो भी बीमारियां हैं, सिर्फ PILES ही नहीं है, बाकी भी है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स है, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, कार्डियक डिसीजेस है, तो सब में आपको अपनी दिनचर्या को बदलना ही पड़ेगा।
जी। हम्म।
और रहा PILES की ट्रीटमेंट का सवाल, आयुर्वेद ट्रीटमेंट जब भी हम देते हैं तो पेशेंट को सबसे पहले बताते हैं कि आपको तीखा मिर्च मसालेदार नॉनवेज ये Diet नहीं खाना है, बासी रोटी बा, बासी जो खाना रह, रखा रहता है, बहुत सारी महिलाएं हमने देखी है कि उनको आदत रहती है कि अगर थोड़ा सा बच जाए खाना तो ना फेंके।
हम्म हम्म। हाँ।
तो उसमें क्या होता है ना कि एक बार रात को रखा हुआ खाना सुबह फ्रीज में से जब आप निकालते हैं तो आयुर्वेद के हिसाब से ये Diet निषिद्ध है। बहुत सारे महिलाओं को ये आदत रहती है कि सुबह जल्दी ऑफिस जाना पड़ता है तो जो आटा होता है वो गूंद के रात को फ्रिज में रख देते हैं और सुबह गरम-गरम रोटी या जो भी है बच्चों को टिफ़िन बनाना पड़ता है।
हाँ।
हमारी माताएं गलत नहीं है, उनका बेचारे का समय बचाने के लिए वो करते हैं, पर हमारी जो बीमारियों की जो शुरुआत है वो हमारे किचन से ही हुई है।
हम्म।
जो फ्रीज है, फ्रीज में रखा हुआ हमारा जो खाना है, जो नेक्स्ट डे हम लोग खा रहे हैं, या रात का गुना हुआ आटा सुबह हम निकाल के उसकी रोटियां बना रहे हैं, तो ये सब चीज़ें प्रदूषित अन्न में आती है आयुर्वेद के हिसाब से, और यही हमारे अग्निमांद्य को बढ़ाती है, यही हमारे इंडाइजेशन को हैम्पर करती है और इसी से PILES जैसी समस्याएं होती है। तो इसके लिए LIFESTYLE में आपको मॉडिफिकेशन करना ही है। आ, हमेशा गर्म खाना खाएं, कुनकुना खाना, कुनकुना पानी पी सकते हैं अगर इस सीज़न में, वर्षा ऋतु में, तो काफ़ी अच्छा है।
और सोने का समय, खाने का समय और आपका वर्क का समय, ये इसको डिवाइड करिए।
हम्म।
और खाने के समय वर्क मत करिए, वर्क के समय खाना मत खाइए।
हाँ।
तो आपका ये रूटीन आप जब तक डिसाइड नहीं करेंगे, आपको सुबह दस बजे खाना है तो दस बजे, जब भी आपको भूख लगती है तब खाइए। AYURVEDA का ये प्रिंसिपल है।
हम्म।
दो समय खाना खाना चाहिए, सुबह दस बजे खाइए पित्तकाल में, शाम को छः से सात बजे के बीच में खाइए, क्योंकि सोने के पहले तीन घंटा पहले आपका खाना हो जाना चाहिए।
अच्छा।
ये नियम है AYURVEDA का।
हम्म, हम्म।
और AYURVEDA के हिसाब से अगर हम खाने का, सिर्फ सिंपल खाने का भी अगर LIFESTYLE चेंज करते हैं तो हमें बहुत सारी बीमारियों से हम लोग प्रिवेंटिव मेजर्स ले सकते हैं। साथ में छाछ का सेवन आप कर सकते हैं। सिर्फ छाछ उन व्यक्तियों को ज़्यादा नहीं लेना चाहिए जिनको ब्लीडिंग ज़्यादा होती है। ब्लीडिंग PILES जिनको होता है उन्होंने छाछ का सेवन ज़्यादा नहीं करना चाहिए, उससे ब्लीडिंग बढ़ सकता है।
हम्म, हम्म।
जो वात और कफज PILES के प्रकार होते हैं, PILES के लिए AYURVEDA में इतना विस्तृत वर्णन है, जैसे कि PILES के प्रकार छः बताए हैं AYURVEDA में।
हम्म।
पहला बताया है वातज, दूसरा पित्तज, तीसरा कफज, चौथा जो है वो रक्तज PILES बताया है जिसमें ब्लीडिंग होती है, जिसको ब्लीडिंग PILES बोलते हैं।
हम्म, हम्म।
पांचवा जो प्रकार होता है वो सन्निपातज, जिसमें चारों दोष, तीनों दोषों के लक्षण मिलेंगे आपको, वात, पित्त और कफ। और छठवां जो प्रकार बताया है वो है सहज अर्श। सहज जिसको हम लोग हेरिडेटरी PILES बोलेंगे। जैसे आपने देखा होगा कि किसी फैमिली में दादा को था, दादी को था, पिताजी को था, मम्मी को था, तो बच्चों में भी PILES के लक्षण मिलते हैं।
हम्म, हम्म।
तो ये हजारों साल से जो श्रृंखला चलती आ रही है, तो ये वर्णन AYURVEDA में मिलता है।
अच्छा। हम्म।
और इसका डिटेल वर्णन है कि वातज प्रकार के PILES कैसे होते हैं, पित्तज प्रकार के PILES में ब्लीडिंग होगा, कफज प्रकार के PILES जो है वो मोटे होंगे, इसमें दर्द उतना नहीं होगा जितना वातज अर्श या वातज PILES में होते हैं। तो ये सब डिवाइडेशन हमारे प्रकृति के अनुसार हमने जान लेना चाहिए और उसकी जो ट्रीटमेंट है उसके अनुसार उसका पथ्य पालन। सबसे पहला पथ्य पालन है कि हमारे अग्नि को हमको बढ़ाने के लिए कुछ आहार लेना पड़ता है, वातानुलोमक आहार लेना पड़ता है, जिससे हमारे वात का अनुलोमन हो, सुखता से मल निर्गमन हो या CONSTIPATION ना हो, और अपना अग्नि वृद्धि होने के बाद जो PILES है वो अपने आप ठीक होते हैं।